हेलो दोस्तों, मेरा नाम कुलदीप है और स्वागत है आपका EXAM SELECT के इस यूट्यूब चैनल में। हम मध्य प्रदेश की जो सीरीज चल रही है उसमें ये लेक्चर थर्ड लाए हैं। लेक्चर फर्स्ट और सेकंड कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें कि हमने पढ़ा है मध्य प्रदेश के एक गठन का ओवरव्यू लिया है, जो भी एक सामान्य परिचय होता है मध्य प्रदेश का वो देखा है। उसमें हमने राजकीय चिन्ह भी देखे हैं और मध्य प्रदेश के मैप का एक ओवरव्यू लिया है। सेकंड लेक्चर में हमने देखा था मध्य प्रदेश की जो विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा सीटें हैं वो कितनी हैं और उनके जो डिटेल में हमने कवर किया था डेटा वो हमने देखा है। उसके बाद हमने देखा था मंत्री हमारे जो नियुक्त किए गए हैं जुलाई 2020 में, तो वो कौन-कौन से हैं और आयोग के जो चेयरमैन हैं, हमारे अध्यक्ष हैं, वो कौन-कौन से हैं। तो ये दो लेक्चर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। ये मध्य प्रदेश सीरीज का लेक्चर थर्ड है। इसमें हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश के गठन के बारे में। मध्य प्रदेश के गठन को समझने के लिए आपको समझना होगा मध्य प्रदेश सॉरी भारत के गठन के बारे में। भारत का गठन किस तरीके से होता है ये आपको समझना होगा, उसी से आपको समझ में आएगा कि मध्य प्रदेश का गठन किस तरीके से होता है। तो अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप पेन और पेपर लेके बैठ सकते हैं, जिससे जिस, जिससे कि आप नोट्स बना सकें। नोट्स आपको बनाते चलना है, जो कि काफ़ी हेल्पफुल होंगे आपको एग्जाम टाइम पे रिवीजन करने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं मध्य प्रदेश का गठन किस तरीके से होता है। तो मध्य प्रदेश का गठन सॉरी मध्य प्रदेश के गठन के लिए हमें समझना होगा भारत का गठन किस तरीके से होता है। भारत के गठन किस तरीके से होता है। मध्य प्रदेश को जब गठित किया गया था उससे पहले गठन किया गया था भारत सरकार, भारत को। भारत की जो रियासतें थीं स्वतंत्रता पूर्व वह कितनी थीं? भारत की में जो रियासतें थीं वह थीं पाँच सौ पैंसठ। पाँच सौ पैंसठ रियासतें जो कि देसी रियासतें थीं। इन रियासतों को बांटा गया था मध्य भारत में और पाकिस्तान में। भारत और पाकिस्तान में इन्हें बांटा गया था, यानी कि जो पाकिस्तान हिस्सा बना था भारत का, उनको रियासतें दी गई थी और ये दी गई थी थर्टीन। थर्टीन रियासतें इनको टोटली दे दी गई थी, यानी कि ये रियासतें पाकिस्तान बनाएंगी ही बनाएंगी, ये श्योर था। तो पाँच सौ पैंसठ में से तेरह दे दी गई थी पाकिस्तान को, तो पाँच सौ बावन बची थी जो कि भारत को मिल सकती थी। लेकिन, लेकिन इन्हें अभी भारत में सम्मिलित नहीं किया गया था। इनके पास तीन ऑप्शन थे। पाँच सौ बावन जो रियासतें थीं इनके पास तीन ऑप्शन थे, या तो ये भारत में सम्मिलित हो सकती हैं, या फिर ये पाकिस्तान में सम्मिलित हो सकती हैं, या फिर ये स्वतंत्र अपना एक राज्य बना सकती हैं। तो इन्होंने पाँच सौ बावन में से जो इन्हें तीन ऑप्शन मिले थे, भारत में शामिल हो सकती हैं या पाकिस्तान में शामिल हो सकती हैं या फिर ये स्वतंत्र रह सकती हैं। तो पाँच सौ बावन में से पाँच सौ उनचास जो रियासतें थीं जिन्होंने भारत में सम्मिलित होने का फैसला लिया। पाँच सौ उनचास रियासतें भारत में शामिल हो गईं, इन्होंने फैसला लिया कि ये भारत में शामिल होंगी। तो अब जो पाँच सौ उनचास रियासतें हैं जो भारत में शामिल हो गईं, उसके बाद बचती हैं तीन रियासतें। तीन रियासतें कौन-कौन सी थीं ये हम देख लेते हैं। जो तीन रियासतें थीं वो थीं जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर। तो ये तीन जो रियासतें थीं इन्होंने स्वतंत्र होने का निर्णय लिया। अब ये जो तीन रियासतें थीं इनको स्वतंत्र रहने का निर्णय तो लिया था, लेकिन किसी कारणवश इन्हें सम्मिलित किया गया। और वो किस में सम्मिलित किया गया? जूनागढ़ को किया गया। किस तरीके से किया गया? जूनागढ़ को लोकमत के तहत किया गया। लोकमत क्या होता है? यानी कि लोगों से जो हमारी जनता होती है उससे पूछा जाता है कि उनकी क्या इच्छा है। लोकमत से जूनागढ़ को भारत में शामिल किया गया। हैदराबाद को पुलिस एक्शन के तहत किया गया। हैदराबाद भारत के ऑलमोस्ट साउथ, साउथ में पड़ जाता है, जैसे अगर आप मान सकते हैं ये साउथ में, भारत के साउथ में पड़ जाता है और बीचों बीच है। तो हैदराबाद के पास तो ऑप्शन ही नहीं है कि अगर वो पाकिस्तान में सम्मिलित होना चाहे तो कैसे होगा। भारत के बीचों बीच है और पाकिस्तान देश में सम्मिलित होना चाहे तो ये इम्पॉसिबल है ऑलमोस्ट। इसीलिए हैदराबाद को पुलिस एक्शन के तहत भारत में सम्मिलित किया गया। पुलिस एक्शन के तहत भारत में सम्मिलित किया गया और इसमें ऑपरेशन चलाया गया था, कौन सा? Polo operation. पोलो ऑपरेशन के तहत, पुलिस एक्शन के तहत जो कि पोलो ऑपरेशन था, इसके तहत भारत में से सम्मिलित किया गया। हैदराबाद को पुलिस एक्शन के तहत सम्मिलित किया गया और कश्मीर को विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके सम्मिलित किया गया। विलय पत्र पर हस्ताक्षर किसने किया था? यहाँ के कश्मीर के महाराजा जो थे, महाराजा हरि सिंह, इन्होंने विलय पत्र पे हस्ताक्षर करके कश्मीर को भारत का हिस्सा घोषित कर दिया था। तो ये जो आपने देखा पाँच सौ बावन रियासतों में से किस तरीके से पाँच सौ उनचास भारत में सम्मिलित होती हैं और फिर तीन रियासतें जो कि जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर हैं, वो किस तरीके से भारत में सम्मिलित होती हैं, ये हमने देखा। अब इसके बाद हम देखेंगे मध्य प्रदेश के जो या मध्य प्रदेश से पहले हम देखेंगे 1947 में जो रियासतें थी वो किस तरीके से डिवाइड थी पार्ट्स में। ये चार पार्ट्स में 1947 में चार पार्ट्स में डिवाइड थी, उसके बाद इन्हें एक बनाया गया। तो ये देख लेते हैं हम कि किस तरीके से ये डिवाइड थी 1947 के टाइम पे। 1947 के टाइम पे ये चार पार्ट में डिवाइड थे, जो भी हमारे राज्य थे 29, ये चार पार्ट में डिवाइड थे। Part A, part B, part C और पार्ट डी। ये आप यहाँ पे भाग लिख सकते हैं, यानी कि पार्ट की जगह आप भाग लिख सकते हैं। पार्ट ए में कौन से सम्मिलित थे, अब इन चार पार्ट में हम देख लेते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशन के तहत पार्ट 6 है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के तहत पार्ट 7 है, ये पार्ट 8 है और पार्ट जो डी था यानी कि भाग जो डी था ये पार्ट 9 है। तो इनमें कौन-कौन से जो हमारी रियासतें थीं वो सम्मिलित थीं, ये देख लेते हैं हमारे कौन-कौन से राज्य थे। तो इसमें थे जो गवर्नर जो राज्य करते हैं, यानी कि जो ब्रिटिश सरकार थी, ये सारी जो गवर्नर का अधिकार था जिन रियासतों पर, ये रियासतें पार्ट ए में थीं। यानी कि जो ब्रिटिश प्रोविंस थे, जो हमारे प्रोविंसेस थे, ब्रिटिश प्रोविंसेस, वो पार्ट ए में थे। पार्ट बी में कौन सी थी? ये थी देसी रियासतें। पार्ट सी में कौन सी थी? यहाँ पे थी जो छोटी रियासतें थीं जो कि ब्रिटिश सरकार के अधीन थीं, छोटी रियासतें, ये छोटे स्टेट बोल सकते हैं आप, छोटी रियासतें या फिर राज्य। पार्ट डी में कौन थी? ये थी केंद्र शासित, केंद्र शासित या शासन बोल सकते हैं आप। और इसमें केंद्र इसमें केंद्र पार्ट डी में केंद्र शासित में केवल एक ही थे, एक ही जो केंद्र शासित था वो ही था हमारा अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो ये आपको देखना है। पार्ट ए में हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पार्ट सिक्स के तहत ब्रिटिश सरकार के अधीन जो प्रोविंसेस थे, जो कि गवर्नर जिन पे राज्य करते थे, वो पार्ट ए में सम्मिलित थे। पार्ट बी में जो हमारी देसी रियासतें हैं वो थीं। पार्ट सी में यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत पार्ट एट में मेंशन किया गया है उसमें हमारी छोटी रियासतें और राज्य थे। पार्ट डी में क्या था? पार्ट डी जो कॉन्स्टिट्यूशन के तहत पार्ट नाइन में जिसे मेंशन किया गया है, जिसे पार्ट नाइन में दर्शाया गया है, उसमें केंद्र शासित और केंद्र शासन जिसमें कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह शामिल था। इसमें केवल एक ही द्वीप समूह शामिल था, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अब जो पार्ट सेवन है इसे बाद में पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया, यानी कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट सेवन है वो अब आज भी खाली है, इस भाग में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। पार्ट ए सारा पार्ट सिक्स में डिवाइन है, डिफाइन है, सॉरी, जो भी पार्ट ए में है वो सारा सब कुछ डिफाइन है पार्ट सिक्स में। पर ये पार्ट सेवन जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का है जिसमें कि देसी रियासतें थीं, इसे पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया। जो देसी रियासतें थीं उनको भारत में सम्मिलित करने के लिए इन्हें प्रीवी पर्स दिया जाता था। अगर आप समझ सकें, प्रीवी पर्स यानी कि कुछ रुपए दिए जाते थे इन्हें, जिससे कि ये रियासतें अपना खर्च चला सकें। तो ये भारत सरकार के द्वारा दिया जाता था, जिससे कि भारत सरकार में देसी रियासतें शामिल हुई थीं और ये अपना देसी रियासतें खर्च चलाती थीं प्रीवी पर्स से। प्रीवी पर्स का मतलब ही होता है कि आप रुपए देते हैं उनको, जो भी उनका खर्च है उन्हें उस खर्च को हेल्प करने के लिए। तो ये प्रीवी पर्स भारत सरकार के द्वारा देसी रियासतों को दिया जाता था। बाद में ये पूरा सब कुछ ख़त्म कर दिया गया 1976 के आसपास। तो ये देसी रियासतें पूरी तरह से ख़त्म कर दी गई और ये पार्ट बी पूरी तरह की पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया और पार्ट सेवन जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो पूरी तरह आज भी खाली है, इसमें कुछ भी मेंशन नहीं है। अब जो पार्ट एट है उसमें ये देसी रियासतों को तो हटा दिया गया और जो केंद्र शासित हैं इन्हें पार्ट एट में लाया गया। जो पार्ट एट है कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें पार्ट सी में जो केंद्र शासित हैं वो इसमें लाए गए, यानी कि पार्ट नाइन फिर से खाली हो गया। पार्ट नाइन अब खाली हो गया क्योंकि ये केंद्र शासित हैं जो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह ये इसमें लाया गया पार्ट सी में, जो कि पार्ट एट में मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन के, और पार्ट नाइन अब खाली है। लेकिन ये 73 और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट, यानी कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, जो संशोधन है हमारा, संशोधन के तहत तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन के तहत इसमें पंचायती राज लाया गया। पंचायती राज इसमें मेंशन है, इसमें लिखा गया है। और ये जो केंद्र शासित था, केंद्र शासन था, वो पार्ट सी में, यानी कि जो पार्ट एट है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें ट्रांसफ़र कर दिया गया। तो अभी पार्ट सेवन खाली है, इसमें कुछ भी नहीं है, और पार्ट नाइन में हमारे पंचायती सिस्टम है। तो ये हमने देखा कि 1947 में किस तरीके से डिवाइड किया गया था देसी रियासतों को, जो भी ब्रिटिश रियासतें हैं उन्हें, देसी रियासतों को और केंद्र शासन को। तो ये देखा हमने कि 1947 में किस तरीके से डिवाइड किया गया था। अब आपको ये समझना होगा कि जो पार्ट ए है उसमें हमारा मध्य प्रदेश था, इसमें भी एमपी था, इसमें डिवाइड किया गया था। एमपी का पार्ट इसमें भी था पार्ट बी में, पार्ट सी में भी एमपी का पार्ट था, लेकिन पार्ट डी में एमपी नहीं था। यानी कि पार्ट ए में जो हम डिटेल में अभी कवर करेंगे, पार्ट ए में मध्य प्रदेश का जो सीपी था, सेंट्रल प्रोविंस, और सीपी आप बोलें बरार, ये पार्ट ए में थे। पार्ट बी में हमारा मध्य भारत था और पार्ट सी में था हमारा जो बघेलखंड है। यानी कि part C, part A, part B, part C में तो थे, मध्य प्रदेश का जो डिवीजन था वो इन तीनों में तो था, लेकिन पार्ट डी में नहीं था। तो हमें केवल ये तीनों पढ़ने होंगे। तो चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश को किस तरीके से डिवाइड किया गया था। अब स्वतंत्रता के पश्चात जो मध्य प्रदेश को डिवाइड किया गया था, जो तीन पार्ट में 1947 के जो डिवीजन के तौर डिवीजन के टाइम पे मध्य प्रदेश को डिवाइड किया गया था तीन पार्ट में। पार्ट ए जिसे कहेंगे आप भाग का, पार्ट बी यानी कि भाग खा, और पार्ट सी यानी कि भाग गा। तो इसमें किस तरीके से मध्य प्रदेश को डिवाइड किया गया था ये देख लेते हैं। मध्य प्रदेश के पार्ट ए में यानी कि पार्ट ए में मध्य प्रदेश के सीपी भाग का में सीपी यानी कि सेंट्रल प्रोविंस बरार, जिसमें कि आपका आ जाता है छत्तीसगढ़, जो महाकौशल एरिया है वो आ जाता है, और आपका आ जाता है विदर्भ।
जो कि महाराष्ट्र का एरिया है। तो ये जो पार्ट ए में भाग का में सीपी, बरार और छत्तीसगढ़, महाकौशल और विदर्भ का जो एरिया है ये पार्ट ए में होता है, इसमें डिवाइड किया जाता है। पार्ट ए में इसे रखा जाता है, यानी कि भाग का में इसे रखा जाता है। अभी मैप के जरिए हम पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम इसका डिवीजन पढ़ लेते हैं कि पार्ट ए यानी कि भाग का, खा और गा में क्या क्या जो रीजन थे मध्य प्रदेश के, वो कौन-कौन से रीजन थे जिन्हें इनमें डिवाइड किया गया था। तो भाग का में क्या किया गया था, इसमें किया गया था सेंट्रल प्रोविंस, यानी कि जो सेंट्रल प्रोविंस है, जो मध्य प्रदेश का अभी जो साउथ ईस्ट जो एरिया है, जो पार्ट है, वो इसमें रखा गया था। सीपी, बरार, बरार में जो छत्तीसगढ़ है हमारा वो भी आता है, महाकौशल एरिया है मध्य प्रदेश का ये भी आता है, और विदर्भ जो महाराष्ट्र का एरिया है वो भी इसको कवर करता है, जो कि भाग का में सम्मिलित है। भाग खा में क्या आता है हमारे हमारे मध्य प्रदेश के भाग खा में आता है जो हमारा है मध्य भारत। मध्य भारत भाग खा में आता है और इसकी जो राजधानी होती है वो वो सब कुछ अब हम अभी डिटेल में पढ़ेंगे, इसी के बाद पढ़ने वाले हैं। तो भाग खा में कौन सा पार्ट है मध्य प्रदेश का, किस भाग को रखा गया है मध्य प्रदेश के, ये आपको याद रखना है। और इसमें रखा गया है मध्य भारत को, यानी कि आप ऐसे समझ सकते हैं कि मालवा का पठार जो एरिया है उसको रखा गया था भाग खा में। अब जो भाग गा है मध्य प्रदेश के भाग में, भाग गा में रखा गया था मध्य प्रदेश के, इसमें रखा गया था हमारा विंध्य प्रदेश, विंध्य प्रदेश और भोपाल राज्य, जिसमें कि विंध्य प्रदेश में क्या क्या आता है, इसमें आता है विंध्य प्रदेश में क्या क्या आता है, इसमें आता है बघेलखंड, बुंदेलखंड और जो कि भोपाल राज्य है। तो मध्य प्रदेश के इन इन पार्ट को विंध्य प्रदेश, भोपाल और जो बघेलखंड, बुंदेलखंड हैं, इन्हें रखा गया था भाग भाग गा में। तो आपको याद रखना है भाग का में क्या क्या था, इसमें था सीपी, बरार, सीपी यानी कि सेंट्रल प्रोविंस, बरार जो बरार में जो कि छत्तीसगढ़, महाकौशल और विदर्भ जो एरिया है महाराष्ट्र का ये आता है। भाग खा में आता है मध्य प्रदेश, मध्य भारत, सॉरी मध्य भारत आता है, जो कि ऑलमोस्ट मालवा का पठार जो एरिया है वो भाग खा में आता है। और भाग गा में क्या आता है, इसमें आता है विंध्य प्रदेश और भोपाल राज्य। विंध्य प्रदेश में जो कि बुंदेलखंड और बघेलखंड है वो इसमें भाग गा में आते हैं। अब देख लेते हैं मैप के द्वारा, मैप मैप के द्वारा देख लेते हैं कि ये जो एरिया है वो कहाँ कहाँ है मध्य प्रदेश के मैप के हिसाब से।
तो अभी हम देख लेते हैं मैप के द्वारा कि जो मध्य प्रदेश को डिवाइड किया गया था वो पार्ट कौन-कौन से थे। तो इस मध्य प्रदेश को मैप के द्वारा हम देखते हैं। मध्य प्रदेश के मैप के द्वारा अगर हम देखें तो ये जो एरिया है, ये आप देख रहे हैं, ये सारा एरिया, ये जो एरिया है ये कवर करता है मध्य भारत। मध्य भारत यहाँ पे आप देख रहे हैं ये भोपाल राज्य है, ये कवर नहीं करता, केवल इतना एरिया कवर करता है मध्य भारत, जो कि मैंने फिल कर दिया है, इसे भर दिया है, ये कवर करता है मध्य भारत। अब मध्य भारत के बारे में देख लेते हैं। मध्य भारत के जो विशेषताएं हैं ये देख लेते हैं। मध्य भारत जो मालवा का ऑलमोस्ट पूरा एरिया है ये कवर करता है। और मध्य भारत की दो राजधानी थी, मध्य भारत की दो राजधानी थी, एक थी इंदौर, और जो इंदौर कौन सी राजधानी थी, कब दो राजधानी बनाई गई थी, ये इंदौर मानी जाती थी ग्रीष्मकालीन, यानी कि गर्मियों के टाइम पे ये राजधानी होती थी मध्य भारत की। और जो ग्वालियर था हमारा, दूसरी राजधानी जो ग्वालियर थी, ये मानी जाती थी शीतकालीन। तो मध्य भारत की दो राजधानी थी, एक थी ग्वालियर और दूसरी थी इंदौर। ग्वालियर शीतकालीन थी और इंदौर थी ग्रीष्मकालीन राजधानी। ग्वालियर के जो जीवाजी राव सिंधिया थे, यानी कि जो जीवाजी राव सिंधिया थे, ये थे हमारे मध्य भारत के राज प्रमुख, याद रखना, ये थे राज प्रमुख, मध्य भारत के ये राज प्रमुख थे। और यहाँ के जो इंदौर के थे यशवंत राव होलकर, यशवंत राव होलकर ये थे उपराज प्रमुख। ये आपको याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्वालियर के राज प्रमुख कौन थे, तो ये थे जीवाजी राव सिंधिया। और उपराज प्रमुख कौन थे मध्य भारत के, तो ये थे इंदौर के महाराज श्री यशवंत राव होलकर। यशवंत राव होलकर उपराज प्रमुख थे और जीवाजी सिंधिया थे, जीवाजी राव सिंधिया ये थे राज प्रमुख। ग्वालियर राजधानी थी मध्य भारत की शीतकालीन और इंदौर थी ग्रीष्मकालीन। ग्रीष्मकालीन क्यों? क्योंकि इंदौर में गर्मी उतनी ज़्यादा नहीं होती है, और शीतकालीन ग्वालियर इसलिए थी क्योंकि ग्वालियर में सर्दी के टाइम पे अच्छा मौसम हो जाता है और ग्रीष्मकालीन में ग्वालियर में काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है, इसलिए इंदौर राजधानी बनाया गया था। मध्य भारत के जो उस टाइम पे मुख्यमंत्री थे ये कौन थे, यानी कि प्रमुख कौन थे? उस टाइम पे मुख्यमंत्री तो नहीं होते थे, लेकिन जो प्रमुख होते थे ये कौन थे? ये थे लीलाधर सेठ। लेकिन मध्य भारत के 1956 के टाइम पे, 1956 यानी कि मध्य प्रदेश के गठन के समय, मध्य प्रदेश के गठन के समय याद रखना है आपको, पहले तो पहले प्रमुख कौन थे? ये थे प्रमुख लीलाधर सेठ। और 1956 के तहत यानी कि जो मध्य प्रदेश का जब गठन हो रहा था उस टाइम पे जो यहाँ के मुख्यमंत्री थे मध्य भारत के, ये कौन थे मुख्यमंत्री? ये थे तख्तमल जैन। तख्तमल जैन, ये आपको याद रखना है। 1956 के टाइम पे मुख्यमंत्री थे तख्तमल जैन और प्रमुख कौन थे? लीलाधर सेठ, जो कि पहले ही प्रमुख थे वो थे लीलाधर सेठ। और 1956 के टाइम पे जो मुख्यमंत्री थे मध्य भारत के वो थे तख्तमल जैन। प्रमुख यानी कि मुख्यमंत्री आप समझ सकते हैं। जो अब हम सीपी बरार का, सीपी बरार वाला एरिया देखेंगे, ये जो पार्ट था हमारा पार्ट बी था, यानी कि भाग खा था ये। अगर हम उसके हिसाब से देखें तो पार्ट ए कवर करना चाहिए था, लेकिन सॉरी फॉर दैट कि हमने भाग का खा पहले कर लिया, यानी कि पार्ट बी पहले कर लिया। अब देखते हैं ये जो पार्ट ए है सीपी बरार, यानी कि भाग खा जो है, सॉरी भाग का जो है, उसके बारे में विशेषताएं देख लेते हैं। ये सीपी बरार यानी कि सेंट्रल प्रोविंस, बरार यानी कि जो छत्तीसगढ़, बघेलखंड, महाकौशल और विदर्भ जो एरिया कवर करता है, ये जो महाराष्ट्र का एरिया है ये कवर करता है, इसे हम कहते हैं भाग का। इसे भाग का में सम्मिलित किया गया था। और सीपी बरार के अगर बारे में देखें तो इसकी राजधानी है नागपुर, इसकी राजधानी थी नागपुर। इसके प्रमुख कौन थे, यानी कि आप मान सकते हैं मुख्यमंत्री कौन थे, ये थे पंडित रविशंकर शुक्ल। तो ये आपने देखा यहाँ के जो मुख्यमंत्री कौन थे, ये थे, यानी कि मुख्यमंत्री या फिर प्रमुख आप बोल सकते हैं, ये थे पंडित रविशंकर शुक्ल। और राजधानी थी सीपी बरार, यानी कि भाग का की पार्ट ए की राजधानी थी नागपुर। नागपुर जो कि महाराष्ट्र में था, बाद में इस एरिया को महाराष्ट्र को दे दिया गया था। महाराष्ट्र उस टाइम पे नहीं बोलते थे, मुंबई एक राज्य था उस समय, महाराष्ट्र बाद में नाम दिया गया था। फिर जब मुंबई को नाम ये जो सारे नीचे के ज़िले दे दिए गए थे, उसके बाद महाराष्ट्र बना और जो नागपुर राजधानी थी वो महाराष्ट्र में चली गई। तो मध्य प्रदेश को जो पार्ट ए है उसको भाग ए में रखा गया था सीपी, बरार और छत्तीसगढ़ को, और महाकौशल एरिया है और विदर्भ जो एरिया है महाराष्ट्र का उसे रखा गया था। इसकी राजधानी है नागपुर और प्रमुख और मुख्यमंत्री जो थे, प्रथम मुख्यमंत्री जो थे वो थे पंडित रविशंकर शुक्ल, जो कि 1956 के टाइम पे भी थे। अब देख लेते हैं विंध्य प्रदेश के, विंध्य प्रदेश के बारे में देख लेते हैं। ये इसकी जो राजधानी थी विंध्य प्रदेश, ये पार्ट सी हो जाता है हमारा, पार्ट सी यानी कि भाग गा, और भोपाल भी हमारा पार्ट सी को ही कवर करता है। ये दोनों एक ही में पार्ट में रखे गए थे। विंध्य प्रदेश की राजधानी जो थी हमारी ये थी रीवा, रीवा इसकी राजधानी थी, ये आपको याद रखना है। और यहाँ के प्रमुख जो थे यानी कि मुख्यमंत्री जो थे वो थे हमारे श्री शंभूनाथ शुक्ल। शंभूनाथ शुक्ल हमारे प्रमुख थे। और यहाँ के जो राज प्रमुख थे वो थे रीवा के जो महाराजा थे मार्तंड देव सिंह। जो ये मार्तंड देव सिंह थे। तो राज प्रमुख कौन थे? मार्तंड देव सिंह। विंध्य प्रदेश के राज प्रमुख कौन थे? ये थे मार्तंड देव सिंह। और प्रमुख कौन थे? ये थे शंभूनाथ शुक्ल। राजस्थान राजधानी क्या थी विंध्य प्रदेश की? ये थी रीवा। तो ये आपको याद रखना है, राजधानी थी रीवा, प्रमुख कौन थे? शंभूनाथ शुक्ल। राज प्रमुख कौन थे? मार्तंड देव सिंह, जो कि रीवा के महाराजा थे। और उपराज प्रमुख अगर आपसे पूछ लिया जाता है उपराज प्रमुख, तो ये थे अवधेश प्रताप सिंह। अवधेश सॉरी अवधेश प्रताप सिंह, ये आपको याद रखना है। तो ये सारी डिटेल हम एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं इसका। पार्ट ए में कौन सा एरिया रखा गया था मध्य प्रदेश का? इसमें सेंट्रल प्रोविंस, बरार, छत्तीसगढ़, महाकौशल एरिया मध्य प्रदेश का और विदर्भ एरिया जो कि महाराष्ट्र का है वो इसमें रखा गया था। पार्ट ए की यानी कि सीपी की या बरार की राजधानी जो थी वो थी नागपुर। मुख्यमंत्री या प्रमुख कौन थे यहाँ के बरार की? ये थे पंडित रविशंकर शुक्ल। तो ये आपको पार्ट ए के बारे में याद रखना है, यानी कि भाग का के बारे में याद रखना है। भाग खा जो हमारा था, पार्ट बी जो था, जिसे कि हम मध्य भारत बोलते हैं, इसके जो राजधानी थी वो दो थी, एक थी इंदौर और दूसरी थी ग्वालियर। ग्वालियर जो राजधानी थी वो थी शीत, शीतकालीन टाइम पे, यानी कि सर्दियों के टाइम पे, और ग्वालियर सॉरी इंदौर जो राजधानी थी वो थी ग्रीष्मकालीन टाइम पे, यानी कि गर्मियों के टाइम पे। अब जो ग्वालियर के राजा थे, महाराजा थे जीवाजी राव सिंधिया, वो थे राजप्रमुख, मध्य भारत के राजप्रमुख बनाए गए थे। और उपराज प्रमुख थे इंदौर के जो महाराजा थे यशवंत राव होलकर, वो थे उपराज प्रमुख मध्य भारत के। प्रमुख कौन थे मध्य भारत के? ये थे लीलाधर सेठ, यानी कि जो प्रमुख या आप मुख्यमंत्री कह सकते हैं उस टाइम पे, ये थे लीलाधर सेठ। और 1956 के टाइम पे जब मध्य प्रदेश का 1 नवंबर 1956 को गठन होता है, तब मुख्यमंत्री थे तख्तमल जैन। ये आपको, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 1956 के टाइम पे मध्य भारत के जो मुख्यमंत्री थे वो कौन थे, तो ये थे तख्तमल जैन। अब जो हमारा पार्ट सी आता है, यानी कि भाग गा आता है, जो कि हमारा विंध्य प्रदेश और भोपाल राज्य है, इनके बारे में हम देख लेते हैं। इसकी राजधानी क्या थी? ये इसकी राजधानी थी रीवा। प्रमुख कौन थे यहाँ के? पार्ट सी के विंध्य प्रदेश के प्रमुख कौन थे? तो ये थे शंभुनाथ शुक्ल। राज प्रमुख कौन थे? राज प्रमुख थे मार्तंड देव सिंह। मार्तंड देव सिंह जो कि महाराजा थे रीवा के, रीवा राज्य के महाराजा थे, ये राज प्रमुख थे। उपराज प्रमुख कौन थे विंध्य प्रदेश के? ये थे अवधेश प्रताप सिंह। तो ये सारी चीज़ें आपको डिटेल आप में याद रखनी है, तो ये आपको डिटेल में याद होना ही चाहिए। इसके बाद हम देखेंगे जो हमारे आयोग बनाए गए थे मध्य प्रदेश के, जो हमारे भारत राज्य को गठन करने के लिए आयोग बनाए गए थे, जिससे कि राज्यों को, राज्यों का गठन किया जाए, तो वो आयोग के बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम इतना ही कवर करते हैं, जिससे कि आपको काफ़ी हेल्प होगी धीरे-धीरे जो भी हम पढ़े, पढ़ते जाएंगे उसे याद करने में। तो इस वीडियो में हम इतना ही कवर करते हैं, बाकी का हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो आप हमें बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, और अगर आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन या डाउट होता है तो आप वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और हम पूरी तरह से उसे आंसर करेंगे। जो भी आपका डाउट होगा वो आपका पूरी तरह से आंसर किया जाएगा, तो आपको निष्फिक्र कमेंट करना है अगर आपको कोई क्वेश्चन होता है तो। इस वीडियो में हम इतना ही कवर करते हैं। ये सारी डिटेल आपको याद होनी चाहिए। आपके पास मैप होना ही चाहिए, मध्य प्रदेश को मैप के जरिए ही पढ़ना होगा आपको, तो नोट्स आपको बनाते चलना है, ये आपको याद रखना है। So thank you for watching this, have a good day.